नमस्कार, आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि प्रोस्टेट बढ़ने का ऐसा केस जिसमें बार-बार पेशाब होना और तेज दर्द को कैसे होम्योपैथिक दवाइयों द्वारा ठीक किया गया। वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह से समझ सकें। तो आइए समझते हैं। एक्यूट रोग को किसी भी तरह से जल्दी इलाज करना सबसे महत्वपूर्ण है। जब हमारे पास एक्यूट रोग का सही व्याख्या होगी तो हम कुछ ही घंटों में होम्योपैथी से इसका इलाज कर पाएंगे। यहाँ प्रोस्टेट बढ़ने का एक ऐसा केस है जिसमें बार-बार पेशाब होना और तेज दर्द की शिकायत थी। पेशेंट का नाम कामेश्वर सिंह, आयु इकसठ वर्ष। उन्होंने बार-बार पेशाब आने की शिकायत की और लगभग पच्चीस से तीस बार एक दिन में पेशाब करने उन्हें जाना पड़ता था। पेशाब में गंभीर जलन भी थी। गंभीर जलन के कारण रोगी तड़प रहा था और बहुत असहज हो गया था और उसे अस्पताल में भर्ती कराने की सलाह दी गई थी। उनका बेटा होम्योपैथिक इलाज करवा रहा था और उसने उन्हें भी होम्योपैथी परामर्श लेने की सलाह दी। जब रोगी इलाज के लिए आए तो उन्होंने सिर्फ बार-बार पेशाब होना और जलन की शिकायत की। उन्होंने बताया कि वे एक महीने पहले ठीक थे, अचानक ही मूत्र संबंधी समस्या से पीड़ित हो गए। उन्होंने इसके लिए एलोपैथिक दवा ली लेकिन कोई राहत नहीं मिली और उन्होंने मुझसे परामर्श लेने का फैसला किया। पूछने पर उन्होंने बताया कि प्यास नहीं लगती, ठंड से परेशानी बढ़ती है, वे सर्द प्रकृति के हैं। रिपोर्ट में पस सेल पैंतीस से चालीस पाई गई। लक्षणों के अनुसार मैंने कैंथेरिस थर्टी की दो बूंद दिन में तीन बार लेने की सलाह दी। कैंथेरिस सर्द प्रकृति की दवा है। एंटीबायोटिक दवाओं को रोकने और तीन दिन के बाद एक बार फिर से यूरिन टेस्ट करने को मैंने कहा। पहला फॉलोअप में हुआ कि दवा लेने के तीसरे दिन बाद रोगी ने बताया कि बार-बार पेशाब आने की समस्या में पचास प्रतिशत राहत मिली है, लेकिन गंभीर जलन अभी भी मौजूद थी। इस बार के यूरिन टेस्ट में पस सेल पंद्रह से बीस दिख रहे थे। इनके पेशाब में जलन की शिकायत अभी भी मौजूद थी, इसलिए इसे जल्दी से ठीक करने की आवश्यकता थी। ऐसे में बेलाडोना थर्टी की दो बूंद दिन में तीन बार, साथ में कैंथेरिस का सेवन जैसा वो कर रहे थे वैसा ही करते रहने को मैंने कहा। कुछ दिनों बाद उन्होंने बताया कि पेशाब के जलन में उन्हें लगभग सत्तर प्रतिशत से अधिक राहत मिली है और यूरिन का जो रिपोर्ट था उसमें पस सेल दो से तीन ही आए हैं। कैंथेरिस की सलाह मैंने क्यों दिया? कैंथेरिस के लक्षण मूत्र मार्ग पर है, बार बार पेशाब, खूनी पेशाब के साथ नेफ्राइटिस रोग में अच्छा काम करता है। पेशाब करने के दौरान असहनीय दर्द होना और जलन इस दवा में मौजूद है। बूंद बूंद पेशाब होना और पेशाब करने की लगातार इच्छा बने रहना भी इस दवा में मौजूद है। अगर साथ में रोगी सर्द प्रकृति का हो तो यह दवा काम कर जाता है। बेलाडोना इसलिए दिया गया क्योंकि रोगी पहले से थोड़ा बेहतर महसूस कर रहा था और कैंथेरिस के बाद बेलाडोना अच्छा काम करता है। बेलाडोना में मूत्र संबंधी लक्षण देखें तो पेशाब का रुकना, मूत्राशय में कीड़ा रेंगने जैसा अनुभूति, कम मात्रा में पेशाब होना, उसका रंग गहरा होना, चूना मिला हुआ पेशाब होना, रुक रुक कर बूंद बूंद पेशाब होना, पेशाब में खून आना, मूत्र ग्रंथि के बढ़ने पर अच्छा काम करता है। जब रोग का कोई कारण ना मिले तो इसे अवश्य आजमाना चाहिए। हमने पहले देखा कि पस सेल लगभग 35 से 40 था, जो केवल एक हफ्ते में ही घटकर 2 से 3 हो गया। इसी से पता चलता है कि कैंथेरिस ने कितनी अच्छी तरह से काम किया। बेलाडोना दिया गया क्योंकि यह कैंथेरिस की अच्छी तरह से अनुसरण करता है। यह बहुत महत्वपूर्ण है कि दूसरा दवा पहले के संबंध में होना चाहिए और रोगी को अधिक राहत देने में यह बहुत ज़्यादा मदद करेगा। यह मामला गंभीर मामलों में बेलाडोना की उपयोगिता को भी दर्शाता है। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो मेरी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।